तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीसियस टाइम को बचाने के लिए। आज का टॉपिक काफी इंटरेस्टिंग है। क्या है? How to inform parents on WhatsApp about upcoming parents teacher meeting. Okay, क्या कर रहे हैं हम? मान लीजिए मैं कोई टीचर हूं और मैं मैंने ना एक Parents Teacher Meeting जो है वो ऑर्गेनाइज की है, है ना, और मैं मेरे स्टूडेंट्स के parents को उनके WhatsApp पे Inform कर रहा हूं कि आपके बच्चे की Parents Teacher Meeting है, इतने इतने टाइम को है, इतनी इतनी तारीख को है। क्या कर रहा हूं? ऑटोमेटिकली कर रहा हूं। जो बेस्ट चीज जो है ये ऑटोमेटिक हो रही है, message जा रहा है ऑटोमेटिक। किस तरीके का? इस तरीके का, hello Surendra Shah, Saint Xavier school invites you to its next quarterly meeting on November etcetera etcetera. इस तरह का जो है message जाने वाला है, है ना। क्या क्या प्रोसेस रहेगी, प्रोसेस बता देता हूं। सबसे पहले तो जैसे ही मैं जूम के अंदर मीटिंग लेने वाला हूं ऑब्वियसली, तो जूम के अंदर मैं जैसे ही मीटिंग क्रिएट करूंगा तो ऑटोमेटिकली एक गूगल शीट्स मैंने जो क्रिएट करके रखी है जिसमें मेरे स्टूडेंट्स की सारी डिटेल्स हैं, उसमें से ऑटोमेटिकली डिटेल्स ले लेगा जो है software, और ऑटोमेटिकली वो parents का नंबर निकाल के उनके WhatsApp पे एक message जो है वो सेंड कर देगा। इसके लिए क्या करना होगा हमें, हमें integrate करना होगा जूम को गूगल शीट से, WhatsApp से, है ना। ये तो हम कर लेंगे, लेकिन एक प्रॉब्लम है छोटी सी कि इन तीनों का डायरेक्ट कोई भी कनेक्शन नहीं है। सो इन तीनों का कनेक्शन कराने के लिए और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज करूंगा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग software का, जिसका नाम है Pabbly Connect, okay, जो कि एक automation and integration software है जो हमें हेल्प करेगा जूम को गूगल शीट्स और WhatsApp से integrate करने में और हमारा इंटीग्रेशन सक्सेसफुली सेट करने में। और बेस्ट पार्ट बता दूं इस automation का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल इंसान भी अगर उसको टेक्निकल कुछ भी नहीं आता, कोडिंग नहीं आती, तो वो भी ये automation बहुत ही आसानी से सेट कर सकता है। और ये मैं automation कैसे सेट करता हूं इसका रियल टाइम एग्जांपल आपको करके दिखाता हूं अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सो सबसे पहले हम हमारे ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A W L Y Pabbly dot com, press enter. ये है Pabbly dot com की ऑफिशियल वेबसाइट। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे because मैंने अपना अकाउंट ऑलरेडी बना लिया है। Then login पे क्लिक करके लॉगिन कर लूँगा अपने अकाउंट से। Then एक ऑप्शन आएगा फर्स्ट Pabbly Connect का, मुझे क्लिक करना होगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड में होगा एक ऑप्शन क्रिएट वर्कफ्लो का, ये डैशबोर्ड है। राइट हैंड साइड में ऑप्शन है क्रिएट वर्कफ्लो का, क्लिक करूंगा वर्कफ्लो पे और यहाँ पे अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ जूम टू WhatsApp. ओके, मैंने नाम दिया है जूम टू WhatsApp। आप जो नाम देना चाहते हैं वो नाम आप दे सकते हैं, ठीक है। सो, एक इंपॉर्टेंट बात, इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पे क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में।
सो वर्कफ्लो को नाम देने के बाद हमारे सामने आ गया है ट्रिगर और एक्शन। ट्रिगर मतलब व्हेन दिस हैपन्स, जब भी ऐसा हो। एक्शन मतलब डू दिस, ऐसा कर दो। सो टॉपिक के अनुसार जूम में जब भी कोई न्यू मीटिंग क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली WhatsApp पे parents को message चला जाए, ठीक है। तो इसके अंदर जो होगा हमारा ट्रिगर एप्लीकेशन जो होगा वो होगा जूम, और उसका ट्रिगर इवेंट होगा जूम में मीटिंग क्रिएट होना, ठीक है। सो ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ कर लेंगे कॉन्फ़िगर वेबहुक्स को। देन ये वेबहुक यूआरएल को हम कॉपी कर लेंगे और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को करेंगे फॉलो। इंस्ट्रक्शंस कहाँ मिलेंगे हमें? डॉक्यूमेंटेशन में, ओके। आपको कोई दिक्कत आती है तो आप यहाँ पे क्लिक करके सारे बताया गया है कि कहाँ पे जाके आपको कैसे क्या करना है, कैसे आपको जूम को Pabbly Connect से कनेक्ट करना है। तो मैं आपको अभी ऐसे ही दिखा देता हूँ। चलूँगा अपने जूम की प्रोफाइल पे। सो ये है मेरी जूम की प्रोफाइल जिसका नाम है Pabbly Connect. Left hand side पे आऊँगा, नीचे स्क्रॉल करूँगा, क्लिक करूँगा एडवांस्ड पे, फिर क्लिक करूँगा ऐप मार्केट प्लेस पे। ऐप मार्केट प्लेस पे क्लिक करने के बाद एक विंडो ओपन हो रही है यहाँ पे, है ना, ये विंडो ओपन हो जाएगी। देन मैं क्लिक करूँगा डेवलप पे, ओके। डेवलप पे क्लिक करने के बाद मैं क्लिक करूँगा बिल्ड एप्लीकेशन पे, ओके। बिल्ड ऐप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओपन हो जाएंगे कई सारे जो है हमारे सामने ऑप्शंस। फर्स्ट ऑप्शन है जे डब्ल्यू टी, जिससे मुझे काम है। जे डब्ल्यू टी का फुल फॉर्म होता है जेसन वेब टोकन। हम इसका यूज़ करते हैं दो एप्लीकेशंस के बीच में एक इस्टेब्लिश कनेक्शन करने के लिए, ओके। सो यहीं पे हम अपनी जो है वेबहुक यूआरएल जो हमें Pabbly Connect ने दी है वो यहीं हम पेस्ट करेंगे। लेकिन जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने अपना अकाउंट ऑलरेडी बना लिया है। Your account already has J W T credentials, okay. आपका नहीं होगा तो आप व्यू हेयर पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे व्यू हेयर का नहीं क्रिएट का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे कुछ बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आप ऐड कीजिएगा, फिर ये आपको क्रेडेंशियल्स मिल जाएंगे। देन यहाँ पे आपको आना है फीचर पे, ओके। फीचर पे आना है, उसके बाद आपको इवेंट सब्सक्रिप्शन का ये जो टॉगल है इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद नीचे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आएगा ऐड इवेंट सब्सक्रिप्शन का, क्लिक करना होगा ऐड इवेंट सब्सक्रिप्शन पे। नीचे स्क्रॉल करेंगे, देन अपने सब्सक्रिप्शन को एक नाम दे देंगे। तो मैं नाम दूंगा Zoom to WhatsApp, just a random name, है ना, आप कुछ भी दे सकते हैं। मैं जूम टू WhatsApp दे रहा हूँ। Then event notification end point URL पे जो हमें डालना है वो है ये वेबहुक यूआरएल। कॉपी करेंगे, वापस आएंगे और यहाँ पे end point notification end point URL के सेक्शन में इसको पेस्ट कर देंगे, सिंपल, है ना। अब नीचे आएंगे इवेंट्स में, हम ऐड इवेंट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मीटिंग्स पे क्लिक करेंगे। मीटिंग्स पे क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे मीटिंग हैज़ बीन क्रिएटेड को, okay. Meeting has been created को सिलेक्ट करने के बाद डन पे क्लिक करके हम इसको सेव कर देंगे, देन कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, ओके। सो यहाँ पे बता रहा है your app is activated on the account. अब हमारा ऐप एक्टिवेट हो गया है। अब हम जब भी जूम में कोई मीटिंग क्रिएट करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect के पास उसका डेटा आ जाएगा। जैसा कि यहाँ पे लिखा आ रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, अभी ये रिस्पॉन्स का वेट कर रहा है कि वेबहुक कब रिस्पॉन्स करेगा। ओके, तो चलते हैं हम वेबहुक जो है रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं, चल के एक मीटिंग क्रिएट करते हैं और देखते हैं Pabbly Connect के पास उसका डेटा पहुंचता है कि नहीं। ओके, सो मैं आ गया हूं इधर वापस अपने जूम पे, क्लिक करूंगा मीटिंग्स पे। मीटिंग्स पे क्लिक करने के बाद मैं आ जाऊंगा अपना मीटिंग के ऊपर। सो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा शेड्यूल आ मीटिंग पे और इस मीटिंग को मैं कुछ भी, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ parents parents meeting. Okay, parents meeting मैंने नाम दिया है, आपको जो नाम देना हो आप वो नाम दे सकते हैं। फॉर क्लास सिक्स्थ, ओके, है ना, parents meeting for class six. ठीक है, मैंने जस्ट अ रैंडम नेम दिया है, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं अपनी मीटिंग, जो भी आपकी मीटिंग हो। ठीक है, देन यहाँ पे कब होना है, बारह जो है हमारी सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को twenty twenty one one thirty P M को होना है। ओके, वन आवर का ड्यूरेशन रहेगा। ठीक है, रिक्वायर्ड है रजिस्ट्रेशन, देन आ जाते हैं रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड नहीं रखते हैं। ओके, देन आ जाते हैं नीचे, इसको होस्ट को ऑन कर देते हैं और जो है पार्टिसिपेंट्स को भी ऑन कर देते हैं। देन सेव पे क्लिक कर देते हैं। ओके, सो सेव पे क्लिक करने के बाद क्या हुआ कि मीटिंग जो है एक शेड्यूल हो गई है जिसका नाम है parents meeting for class sixth. Okay, so क्या करता हूँ, Pabbly Connect के पास जाके चेक करता हूँ कि इस मीटिंग की जिसका नाम है parents meeting for class sixth की डिटेल्स जो है उसके पास पहुँची कि नहीं। सो रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है सक्सेसफुली और यहाँ पे डेटा भी हमें हमने कैप्चर किया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं parents meeting for class six, ठीक है, हमारे सामने जो है आ, मतलब डेटा कैप्चर कर लिया है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि हमने सक्सेसफुली जो है इंटीग्रेट कर दिया है हमारे जूम को Pabbly Connect से। देन अब आ जाते हैं हम नीचे, लेकिन अब हम क्या चाहते हैं, अब यहाँ पे आप मान लीजिए कि आप तो और भी सारी मीटिंग्स करते हो, है ना, आ, मतलब जैसे आप Parents Teacher Meeting ही नहीं करना चाह रहे, आप और भी बहुत सारी मीटिंग्स करना चाह रहे हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ पेरेंट्स मीटिंग जब मैं क्रिएट करूँ ना तभी पेरेंट्स को जो है एक मैसेज सेंड हो, है ना, तो उसके लिए हमें एक फ़िल्टर लगाना पड़ेगा, नहीं तो सभी को मैसेज सेंड होगा, जितनी भी आप जो है मीटिंग्स क्रिएट करेंगे ना उन सभी को मैसेज सेंड होता जाएगा। सो दैट्स वाई सिर्फ इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर जिन जिनको हमें मैसेज सेंड करना है पेरेंट्स को, सिक्स्थ क्लास के जो स्टूडेंट हैं उनके पेरेंट्स को ही मैसेज जाए। दैट्स वाई हमें क्या करना होगा, हमें एक फ़िल्टर का यूज़ करना होगा जो कि एक Pabbly Connect का फीचर है, फ़िल्टर नाम है जिसका। सो प्लस बटन पे क्लिक करके हम चूज़ करेंगे फ़िल्टर को। ओके, सो यहाँ पे फ़िल्टर को मैं चूज़ कर लूँगा।
फिल्टर को चूज़ करने के बाद यहाँ पे आप सिलेक्ट लेबल में जो है क्लिक करेंगे तो जूम का ऑप्शन आएगा जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है। देन सारा डेटा ओपन हो जाएगा जो हमें जूम से मिला है। यहाँ पे हमको आके सिलेक्ट कर लेना है हमारा टॉपिक का नेम, जो है हमारा टॉपिक है ना parents meeting for parents meeting for six class. Okay, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। देन यहाँ से हमको यही सेम टू सेम नाम जो है कॉपी करना है और यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। इससे हम ये क्या बता रहे हैं Pabbly Connect को कि आप अब तभी वर्कफ्लो बढ़ाना आगे जब इसकी वैल्यू ये ये लेवल की वैल्यू ये हो, ओके, है ना, जब तभी आप मैसेज सेंड करना हो ना। सिंपल हमने भाषा में ये समझाया, ओके, कि जब parents meeting for class six की value parents meeting for class six हो तभी आप जो है मैसेज सेंड करना है, ठीक है। सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक करूँगा तो सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद जो है कंडीशन इज ट्रू है और सक्सेस हो गया है हमारा, ठीक है। देन आ जाता हूँ अब मैं वापस ऊपर। एक चीज़ और गड़बड़ है, है ना, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि हमने जो है मीटिंग जो क्रिएट करी थी वो है 1:30 पी एम पे, लेकिन यहाँ पे जो टाइम आया है वो आया है 8 का, ओके, है ना। डेट तो सही है लेकिन 8 का टाइम आया है, ठीक है। सिक्सटीन ट्वेल्व ऑफ दिसंबर सिक्सटीन जो है हमारी तारीख थी, ठीक है। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि Pabbly Connect ने डेटा कैप्चर किया है, डेट जो कैप्चर की है वो यूटीसी फॉर्मेट में की है ना, और हमारा जो फॉर्मेट है जिस फॉर्मेट में हमने यहाँ पे टाइम सेट किया है वो है आईएसटी फॉर्मेट। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा ना, हमें सही डेट के लिए हमें एक और Pabbly Connect के फीचर का यूज़ करना होगा जिसका नाम है डेट टाइम फॉर्मेटर। उससे हम जो है टाइम एकदम सही तरीके से निकाल लेंगे हमारे टाइम जोन में, ओके। तो फिर से मैं यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करके एक एक्शन स्टेप और ऐड करूँगा और यहाँ पे मैं सर्च करूँगा इस बार date time formatter, okay. Date time formatter को सर्च करके मैंने चूज़ कर लिया है। देन एक्शन इवेंट में मैं चूज़ करूँगा format date with time zone, okay, format date with time zone. Then connect पे क्लिक करूँगा। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे मैं डेट, जिस डेट, जो डेट मुझे ट्रिगर एप्लीकेशन से मिली है ना, वो डेट यहाँ पे मैं मैप कर दूंगा। तो मैप करना भी सिंपल इसी को कहते हैं हम कि ट्रिगर से जब हमें डेटा मिलता है, वो जब डेटा हम एक्शन एप्लीकेशन में ऐड कर देते हैं उसी को हम मैपिंग कहते हैं। चलिए एग्जाम्पल भी दिखाई देता हूँ। डेट डेट है, है ना, क्लिक किया, ब्लैंक फील्ड पे नीचे ऑप्शन आने लगा जूम का, है ना, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है। क्लिक किया जूम पे तो सारा डेटा ओपन हो गया जूम से मिला हुआ। अब हमें क्या करना है, अब हमें डेट की सही वैल्यू को फाइंड करके क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर देना है। तो ये रही डेट की सही वैल्यू, ठीक है। इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे मैंने क्लिक करके ऐड कर दिया, सिंपल, ठीक है। फ्रॉम फॉर्मेट को वैसा ही रहने देंगे। टू फॉर्मेट किस फॉर्मेट में चाहिए ये इंपॉर्टेंट है ना, तो इसको क्लिक करके हम चूज़ कर लेंगे कि हमें किस फॉर्मेट में चाहिए। तो मुझे चाहिए, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कौन कौन से फॉर्मेट्स हैं, ठीक है। तो मुझे मुझे चाहिए ये वाले फॉर्मेट में, ओके। ये सिंपल फॉर्मेट है, ठीक है। नौ तारीख बारहवा महीना बीस day D D M M Y Y hours minute seconds, ठीक है। तो ये वाले में मुझे चाहिए, ठीक है। तो इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। देन मैं आ जाऊंगा नीचे from time zone, from time zone, तो टाइम जोन किस टाइम जोन से है वो डेट, वो है यूटीसी फॉर्मेट से, तो यहाँ पे यूटीसी सेलेक्ट कर लेंगे। देन टू टाइम जोन, किस टाइम जोन में डेट चाहिए हमें, तो वो है Asia and Kolkata, okay, Asia slash Kolkata, ठीक है। तो यहाँ पे एशिया कोलकाता को चूज़ करके save and send test request पर क्लिक कर दूंगा सिंपली, ओके। देन सिंपली क्लिक करने के बाद मुझे सक्सेसफुली जो है डेट मिल गई है, सही सही एकदम जो मेरे मीटिंग में एकदम सही है, ठीक है। सिक्सटीन दिसंबर एक बज के तीस पी एम, ओके, है ना, सिक्सटीन दिसंबर एक सिक्सटीन दिसंबर एक बज के तीस पी एम, ठीक है, एकदम सही डेट मुझे मिल गई। लेकिन यहाँ पे मुझे डेट और टाइम और पी एम एकदम साथ में मिला है, तो मैं चाहूँगा कि इन दोनों, इन तीनों को मैं सेपरेट कर दूँ, क्योंकि मुझे नीचे अलग-अलग जगह इनको मैप करना होगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं एक और स्टेप जो है ऐड करूँगा, प्लस बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे इस बार मैं चूज़ करूँगा टेक्स्ट फॉर्मेटर को। सो ओके, टेक्स्ट फॉर्मेटर को मैं चूज़ कर लेता हूँ, है ना, सर्च करके। ये भी एक Pabbly Connect का काफ़ी अच्छा फीचर है। देन एक्शन इवेंट पे मैं क्लिक करके यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा स्प्लिट टेक्स्ट को, ओके, स्प्लिट टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लूँगा क्योंकि मैं स्प्लिट करूँगा इन दोनों को, अलग-अलग कर दूंगा, ठीक है, तीनों को। कनेक्ट पे क्लिक करूँगा, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं टेक्स्ट, किस टेक्स्ट को मुझे स्प्लिट करना है उस टेक्स्ट को यहाँ पे मैप कर दूंगा। तो क्लिक करूँगा मैं अपना किस पे, ब्लैंक फील्ड पे, नीचे आऊँगा, डेट टाइम फॉर्मेटर का ऑप्शन है उस पर क्लिक करूँगा, जो मुझे रिजल्ट मिला है उसको क्लिक करके यहाँ पे मैप कर दूंगा। सिंपल। सेपरेटर, सेपरेटर में स्पेस जहाँ जहाँ है ना वो, वो वहाँ वहाँ से अलग करना चाहता हूँ, तो सेपरेटर हम यहाँ पे सिंपली स्पेस को कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। देन यहाँ से फर्स्ट नहीं, हम ऑल जो है पूरा पूरे वर्ड के अंदर जो है सेपरेटर लगाना चाहते हैं। Then save and send test request पर क्लिक कर सकते हैं, ओके, कर दिया। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे डेट भी अलग हो गई, टाइम भी अलग हो गया और ए एम पी एम वाला भी सिस्टम अलग हो गया है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, अब हमारा सब सारी जो है हमने इस व्यवस्थाएं बना ली हैं अच्छे से। अब हम क्या क्या चाहते हैं, अब मैसेज सेंड हो, तो उसके लिए पहले नंबर्स तो हों, तो उसके लिए क्या करना होगा, मुझे मेरी गूगल स्प्रेडशीट को जो है इंटीग्रेट करना होगा Pabbly Connect से, जिस स्प्रेडशीट में मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उनके पेरेंट्स के नंबर्स और डेटा है उनका, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको उस स्प्रेडशीट से इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। सो ये है वो गूगल स्प्रेडशीट जिसका नाम है Saint Xavier higher secondary school, okay, जिसके अंदर यहाँ रोल नंबर की फील्ड है, ओके, और student name, parents name, parents mobile number और एड्रेस वगैरह है, ठीक है। तो ये स्प्रेडशीट मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ Pabbly Connect से। उसके लिए मैं क्या करूँगा, Pabbly Connect में आऊँगा और यहाँ पे जो एक्शन स्टेप है इसके अंदर मैं चूज़ करूँगा हमारा Google Sheets. Okay, simple Google Sheets को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे गूगल शीट्स को सिलेक्ट करने के बाद एक्शन इवेंट पे मैं चूज़ करूँगा गेट रोज़ को। ओके, गेट रोज़ को चूज़ करने के बाद क्लिक करूँगा कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद क्लिक करूँगा ऐड न्यू कनेक्शंस पे, then connect with Google Sheets पे। कनेक्ट विद गूगल शीट्स पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे उस अकाउंट को चूज़ कर लूँगा जिस अकाउंट में गूगल शीट्स मौजूद है। तो ये आशी राय वाला अकाउंट है। ओके, आशी राय वाले अकाउंट में जो है गूगल स्प्रेडशीट मौजूद है वो वाली, तो क्लिक करूँगा कनेक्ट विद गूगल शीट्स पे, देन आशी राय वाला जो अकाउंट है उसको चूज़ कर लूँगा सिंपली। देन नीचे स्क्रॉल करूँगा और क्लिक कर दूंगा कंटिन्यू पे, है ना। And don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया है। देन मेरा गूगल शीट सभी सक्सेसफुली कनेक्टेड है Pabbly Connect से। फर्स्ट ऑप्शन आया है सिलेक्ट स्प्रेडशीट का, जो कि रिक्वायर्ड है। यहाँ पे हमको वो स्प्रेडशीट सिलेक्ट करनी है जिसके अंदर, जिसको हम इंटीग्रेट करना चाहते हैं Pabbly Connect से, तो वो बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है, जिसका नाम है Saint Xavier higher secondary school. Okay, automatically वो सिलेक्टेड है। अगर नहीं होती तो यहाँ क्लिक करके मैं सर्च करके सेलेक्ट कर लेता। ये सारे जो नाम आ रहे हैं ये मेरी गूगल स्प्रेडशीट के अंदर जितनी भी स्प्रेडशीट मैंने क्रिएट करी है उन सभी के नाम है, सिंपल, ठीक है। तो अब आ जाता हूँ नीचे, select sheet class six. Okay, so sheet क्या है? यस, क्लास सिक्स ही है, ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है। देन रेंज, अभी हमको Pabbly Connect को रेंज बताना है कि आपको उस गूगल स्प्रेडशीट में कहाँ से लेके कहाँ तक का डेटा पिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया हुआ है हमें इंस्ट्रक्शन में, और ये रहा फॉर्मेट। ओके, सो फॉर्मेट को कॉपी कर लेते हैं और सिंपली यहाँ पे रेंज वाले फॉर्मेट में पेस्ट कर देते हैं। अब मैं बता देता हूँ आपको ये फॉर्मेट है क्या। ओके, सो यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ आ रहा है देखिए ए टू, मतलब ये ए टू, ए, ए जो है ना, ए कॉलम है हमारा, है ना, और टू रो है, मीन्स ये है हमारा ए टू, ठीक है। आ जाते हैं इधर ई कॉलम पे और मैं यहाँ पे सेवन पे क्लिक करता हूँ तो ई सेवन, ठीक है, ई कॉलम सेवन रो। यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ई फोर्टीन, मतलब ई कॉलम और फोर्टीन रो, ठीक है। तो हमें ऐसे ही रेंज बताना है किसको, हमारे Pabbly Connect को। तो मैं यहाँ पे आके रेंज बता देता हूँ, मुझे डेटा चाहिए ए टू से लेके जहाँ तक भी मैं डेटा ऐड करूँ, तो मैं ए टू की, ए टू की रेंज तो बताऊंगा लेकिन ई कॉलम की रेंज नहीं बताऊंगा, ठीक है। बता देता हूँ आपको, ए टू लिख दिया लेकिन यहाँ पे डी हटा के मैं ई के आगे कुछ भी नहीं लिखूंगा, मतलब कि यहाँ पे मैं कितना भी डेटा ऐड करूँ Pabbly Connect आपको वहाँ तक कैप्चर करते जाना है। ओके, सो मैंने यहाँ पे कर दिया है ई तक, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, सिंपल रिस्पॉन्स को ऑफ कर दूंगा, देन क्लिक करूंगा save and send test request पे। Save and send test request पे क्लिक करूंगा तो मुझे जो है उस स्प्रेडशीट में जितना भी डेटा था वो सारा का सारा मुझे मिल गया है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड वे में मिला है, है ना। इन लोग, अब मैं चाहूँगा कि इनको मैं अच्छे एक तरीके से अलग-अलग कर दूँ। ये अरे फॉर्मेट में मुझे मिला है, तो मैं एक Pabbly Connect का फीचर है जिसका नाम है इटरेटर, उसका यूज़ करूँगा। वो क्या करेगा, मुझे है ना एक अलग-अलग जो है बॉक्सेस में एक अलग-अलग जो है वर्ड्स दे देगा, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, प्लस पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, और उसके बाद मैं यहाँ पे चूज़ करूँगा इटरेटर का, ठीक है, इटरेटर को चूज़ कर लूँगा मैं।
इटरेटर को चूज़ करने के बाद मैं क्लिक कर दूंगा save and send test request पर। तो save and send test request पर क्लिक करने के बाद जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हमें रो वाइज जो है सारा डेटा मिल गया है, जैसे कि स्टूडेंट नेम, स्टूडेंट नेम जो कि था हमारे सामने ये आ गया Satyam Shah, parents name Surendra Shah, parents mobile number हमारे सामने ये रहा, एड्रेस गोविंदपुरा ये रहा, और, अ, जो है हमारा जो भी है, अ, अ, रोल नंबर, ठीक है। अब आ जाते हैं हम नीचे, ओके। अब हमने डेटा भी जो है सेग्रीगेट कर लिया, एकदम अच्छे से, अ, लाइन में आ गया है। अब मैं चाहूँगा कि जो पेरेंट्स का नेम है, जिनका नाम है सुरेंद्र शाह, जिनका फ़ोन नंबर ये है, उनके फ़ोन नंबर पे एक जो है मैसेज सेंड हो जाए, है ना, एक मैसेज सेंड हो जाए कि सर, अ, इतनी इतनी तारीख को जो है पेरेंट्स मीटिंग अ, पेरेंट्स मीटिंग है, आपको जो है आना है, है ना, अटेंड करनी है जूम पे, ओके। इस तरह से एक आध मैसेज जो है सेंड हो जाए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं चूज़ करूँगा WhatsApp का। लेकिन आपको पता होगा शायद कि WhatsApp से हम डायरेक्टली मैसेज सेंड नहीं कर सकते, है ना। सो ये इस, अ, प्रॉब्लम का भी मैंने सॉल्यूशन निकाल लिया है। 360 डायलॉग करके एक एप्लीकेशन है WhatsApp बाय 360 डायलॉग, इसका हम यूज़ करेंगे WhatsApp पे मैसेज सेंड करने के लिए। 360 डायलॉग के पास WhatsApp की ऑफिशियल एपीआई का एक्सेस है, है ना, और इसी की हेल्प से हम जो है मैसेज सेंड करेंगे। लेकिन आपको एक बात बता दूं, ये Pabbly Connect का कोई फीचर या टूल नहीं है, ये एक थर्ड software है जिसको आपको परचेस करना पड़ेगा। हम आपको एक फेवर ये कर सकते हैं कि अगर आप हमारे थ्रू ये परचेस करते हैं तो आपको ये बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मिल जाएगा, ठीक है। आ जाता हूँ नीचे एक्शन इवेंट पे। एक्शन इवेंट पे क्लिक करके मैं चूज़ करूँगा सेंड टेम्पलेट मैसेज को। सेंड टेम्पलेट मैसेज को चूज़ करके मैं क्लिक करूँगा कनेक्ट पे, ओके। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद मैं क्लिक करूँगा ऐड न्यू कनेक्शंस पे। उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शंस पे क्लिक करने के बाद ये न्यू कनेक्शन के लिए मांग रहा है मुझसे एपीआई की और डोमेन। सो एपीआई की और डोमेन कहाँ मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको चलना होगा आपके 360 डायलॉग के अकाउंट पे। सो ये मेरा 360 डायलॉग के अकाउंट का dashboard. Then left hand side पे क्लिक करके जाऊँगा WhatsApp अकाउंट पे। ओके, WhatsApp अकाउंट पे जाऊँगा तो नीचे एक ऑप्शन आ रहा है, देख रहे होंगे आप, जनरेट एपीआई की का। यहाँ पे क्लिक करके आपको आपकी एपीआई की जनरेट करनी होगी और डोमेन देन उसको कॉपी करके दोनों को यहाँ लाके पेस्ट करके सेव पे क्लिक कर देना होगा। ऑटोमेटिकली जो है आपका कनेक्शन हो जाएगा, है ना। एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूँ कि इस एपीआई की को बार बार जनरेट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, एक ही बार जनरेट कीजिए और उसी एपीआई की का यूज़ जो है मल्टीपल एप्लीकेशन में कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं भी एक बार जनरेट कर चुका हूँ, दैट्स वाई दोबारा नहीं करूँगा, पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूँगा। क्लिक करूँगा सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे, देन सेव पर क्लिक कर दूंगा। ओके, सो सेव पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, ऑथराइजेशन जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और WhatsApp by 360 dialog successfully connect हो जाएगा Pabbly कनेक्ट से। Now first जो हमारे सामने फील्ड आई है वो है टेम्पलेट की, जो कि रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे हमें टेम्पलेट चूज़ करना है जो टेम्पलेट हम सेंड करने वाले हैं, ठीक है। तो टेम्पलेट सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ, तो कई सारे नाम आएंगे। अब आप सोच रहे होंगे नाम कहाँ से आ रहे हैं, तो ये सारे नाम मेरी टेम्पलेट्स के हैं जो मैंने 360 डायलॉग के अकाउंट में क्रिएट करके रखी हैं। चलिए आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ। चलता हूँ 360 डायलॉग पे, यहाँ पे ऑप्शन है मैनेज टेम्पलेट्स का, उस पर क्लिक करूँगा तो सारी की सारी टेम्पलेट्स ओपन हो जाएंगी जो मुझे मिली हैं, जो मैंने क्रिएट की हैं और अप्रूव करवा के रखी हैं फेसबुक से, ठीक है। आप भी अपनी खुद टेम्पलेट बना सकते हैं। क्लिक करिए ऐड टेम्पलेट पे, कुछ बेसिक डिटेल्स यहाँ पे ऐड करिए, अपने अकॉर्डिंग टेम्पलेट सेट कीजिए, प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करके ये सबमिट आप कर देंगे जब, तो ये फेसबुक के पास जाएगा अप्रूवल के लिए। फेसबुक इसे 30 मिनट से लेकर 48 घंटे के बीच में जो है अप्रूव कर देगा। फिर आप इस टेम्पलेट का यूज़ कर सकते हैं जो भी आपने बनाई है, ठीक है। तो अभी मैं जिस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ वो कौन सी टेम्पलेट है। उसका नाम है parent teacher meeting, okay. So वो नीचे है, स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूँ मैं। Parent teacher meeting करके मैंने उसका जो है नाम रखा है, है ना। ये आ गया Parent Teacher Meeting करके, ये वाली जो टेम्पलेट है ये मैं यूज़ करने वाला हूँ। ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। तो टेम्पलेट होता क्या है, एक तरीके से ये समझ लीजिए कि आपने एक मैसेज पहले से टाइप करके रखा है और जब भी आपको यूज़ में लगता है आप उसे उठा के सेंड कर देते हैं, ठीक है। टेम्पलेट सिंपल ये है, body of the message, okay, ढांचा है ये मैसेज का, है ना। ऐसा कुछ मैसेज रहेगा, इस तरीके से मैसेज जाएगा, ठीक है। अब आप देख रहे होंगे करली ब्रैकेट्स में लिखा है one two three four five, ये क्या है तो मैं आपको बता देता हूँ, ये है वेरिएबल्स। ये हर <clears throat> जो है मैसेज में चेंज होंगे, है ना। जैसे कि हेलो के बाद आता है नाम, हमारे पेरेंट का नाम आ जाएगा, हेलो सुरेंद्र शाह। जैसे कि अभी जो फर्स्ट हमारे जो स्टूडेंट के पापा हैं उनका नाम है सुरेंद्र शाह, तो यहाँ पे हमारा जो है टेम्पलेट में आ जाएगा hello Surendra Shah, Saint Xavier school invites you to its next quarterly meeting on, यहाँ पे डेट आ जाएगी, एट यहाँ पे टाइम आ जाएगा, है ना। इस तरह से जो है ये वेरिएबल्स हैं। आप भी और किसी जो है वर्ड्स को चेंज कराना चाहते हैं तो आप भी अपनी टेम्पलेट में उन्हें वेरिएबल बना दीजिए, ओके, है ना। तो क्या करना, अब अब क्या करने वाले हैं हम, हम इस टेम्पलेट को चूज़ करने वाले हैं Pabbly Connect में जाके, जिसका नाम है Parent Teacher Meeting। चलता हूँ Pabbly Connect में और यहाँ पे सर्च करूँगा Parent Teacher Meeting को। यस, तो मैंने सर्च करके यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है Parent Teacher Meeting को। दो तीन सेकंड का वक्त लगता है सिलेक्ट होने के बाद हो गया। नेम स्पेस जो है वैसा ही रहने देंगे। लैंग्वेज कोड ई एन का मतलब होता है इंग्लिश। नीचे आ जाते हैं रेसिपिएंट मोबाइल नंबर। तो रेसिपिएंट मोबाइल नंबर मीन्स हमारे जो है सुरेंद्र शाह जी जो है, किसके, सत्यम शाह के पापा, उनका नंबर हमें यहाँ पे मैप करना है, ठीक है। सो रेसिपिएंट मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे तो नीचे कई सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, लेकिन हमें पता है नंबर हमें काय में मिलेगा, इटरेटर बाय पेबली से, क्योंकि वहाँ हमने गूगल शीट्स का डेटा एकदम अच्छे तरीके से रो बाई रो हमें मिल गया था। क्लिक करेंगे इटरेटर बाय पेबली पे तो ऑप्शन पूरा डेटा ओपन हो जाएगा। ये रहा मोबाइल नंबर सुरेंद्र शाह का, क्लिक करके ऐड कर दिया, सिंपल है ना। आ जाते हैं आप वापस नीचे, देन आ जाता हूँ नीचे। आ, लेकिन एक बात आपने ध्यान देना, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है साफ साफ कि enter the recipient mobile number with country code. तो कंट्री कोड तो नहीं लगाया हमने, प्लस नहीं लगाया, नाइन वन तो लगा है बट हमने प्लस नहीं लगाया है, तो यहाँ पे हमको प्लस लगाना होगा वरना मैसेज सेंड नहीं होगा। अगर नाइन वन नहीं होता तो प्लस नाइन वन लगाता मैं, ना, लेकिन नाइन वन पहले से लगा हुआ है इसलिए सिर्फ प्लस लगा रहा हूँ, ओके। तो आप भी इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, या तो आपकी स्प्रेडशीट में ही आप पहले से लगा के रखें या फिर नहीं है तो यहाँ पे एक बार आप लगा दें, ओके, फिर ऑटोमेटिकली वो लगता चला जाएगा, ओके। आ जाते हैं नीचे, अब आ गई बॉडी फील्ड वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स हमारी जो है ना, जूम मीटिंग की लिंक आएगी इधर हमारी, है ना, one two three four five six, ठीक है। तो ये सब, ये जो मैंने आपको दिखाया था ना टेम्पलेट में, ये वेरिएबल्स को मैप करने की जगह है, ओके। सो हम क्या करेंगे, इधर आ जाएंगे आ, हमारे Pabbly Connect में वापस, और यहाँ पे जैसे कि बॉडी फील्ड वन है, एग्जाम्पल जॉन, मतलब कि नाम मैप करना है, क्लिक करेंगे ब्लैंक फील्ड पे, नीचे आ जाएंगे इटरेटर बाय पेबली पे, और सुरेंद्र शाह जो पेरेंट है इनका, जिनका नंबर है, उनका नाम मैप कर देंगे, है ना। अब आ जाते हैं सेकंड पे, यहाँ पे हमारी डेट मैप होगी, जैसे कि एग्जांपल में दिया है बॉडी फील्ड टू में, तो यहाँ पे हम जो है डेट मैप कर देंगे, है ना, जो हमें, जो हमने टेक्स्ट फॉर्मेटर से हमने अलग की थी, है ना, डेट, इसीलिए ही हमने अलग की थी। तो ये है हमारी डेट जब मीटिंग होने वाली है, ये हमने डेट मैप कर दी, सिंपल। अब आ जाते हैं बॉडी फील्ड थ्री पे, जो कि है टाइम, ओके। सो हमने टाइम भी अलग करके रखा था, किससे, टेक्स्ट फॉर्मेटर से, उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है वन थर्टी पी एम और स्पेस देके पी एम भी हम जो है मैप कर देंगे, है ना। ये रहा हमारा, सॉरी सॉरी ये रहा पी एम, ओके, ये भी मैप कर दिया, सिंपल। बॉडी फील्ड फोर है ना, बॉडी फील्ड फोर में क्या है चेक कर लेते हैं हम। बॉडी फील्ड फोर में मीटिंग आईडी है, ओके। सो मीटिंग आईडी हम यहाँ पे मैप कर देंगे, मीटिंग आईडी क्या है, है ना। सो मीटिंग आईडी तो हमें हमारे जूम से मिलेगी, है ना, ये रही आईडी, एक सेकेंड, ठीक है। सो ये रही हमारी मीटिंग आईडी, सिंपली मैप कर दो, ठीक है। पासवर्ड यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। सो मैं पासवर्ड जो है दे देता हूँ, ठीक है, मैं इसी को दे देता हूँ पासवर्ड, ये रहा पासवर्ड, सिंपल। देन यहाँ पे हम दे देते हैं मीटिंग की लिंक, ओके, यहाँ पे हमें मीटिंग की लिंक देनी है, okay, join link, okay. So click करेंगे जूम पे, ज्वाइन लिंक आपको मैं बता देता हूँ कौन सी होती है, ओके, ध्यान से देखिएगा, ये रहा, ठीक है, ज्वाइन यूआरएल, ये है हमारी मीटिंग की लिंक, ओके। सिंपली हमने ज्वाइन यूआरएल पे क्लिक करके इसको यहाँ मैप कर दिया। अब मैं जैसे ही save and send test request पे क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिकली सुरेंद्र शाह जी को, जिनका मोबाइल नंबर ये है, WhatsApp नंबर, उनके नंबर पे उन्हें एक WhatsApp message जो है वो सेंड हो जाएगा, है ना, एक WhatsApp message send हो जाएगा जिसके अंदर सारी डिटेल्स होंगी और वो मैसेज कुछ इस तरह से होगा। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। क्लिक करूँगा save and send test request पे, है ना। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, वो WhatsApp नंबर को यहाँ पे लॉग इन कर लेता हूँ यूज़ हेयर पे क्लिक करके। तो अब मैं क्या करता हूँ, save and send test request पे जैसे ही क्लिक करूँगा ना तो WhatsApp पे तुरंत मैसेज आ जाएगा। Okay, save and send test request पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। So save and send test request पे क्लिक करने के बाद सक्सेसफुली जो है रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है और आप देख रहे होंगे जस्ट तुरंत मैसेज आ गया है। ओपन करके दिखा देता हूँ। Hello Surendra Shah, Saint Xavier School invites you to its next quarterly meeting on this date at this time. This meeting will take place virtually using Zoom. There will also be a call in option for this without computer video access. Join Zoom meeting through the link below. Okay, meeting ID ये रही, मीटिंग पासवर्ड ये रहा और रिगार्ड्स principal. ओके, यहाँ पे ज्वाइन मीटिंग here पे हम क्लिक करेंगे तो हम तुरंत हम सीधे वहाँ पहुँच जाएंगे हमारी मीटिंग पे। ओके, गो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे अभी मीटिंग स्टार्ट ही नहीं हुई है तो यहाँ पे हमें अभी नहीं दिखेगी। ओके, जब वो जब भी टाइम दिया हुआ है ना उस टाइम पे आप जाएंगे तो ज्वाइन कर लेंगे तुरंत, है ना। ओके पे क्लिक कर देते हैं। ओके, ठीक है। सो इस तरह का हमारे पास मैसेज आ गया है सक्सेसफुली। इसका मतलब ये है कि हमने जो है सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है हमारे जूम एप्लीकेशन को हमारे WhatsApp से। अब जब भी हमारे जूम एप्लीकेशन में हम कोई जो है मीटिंग क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो उसकी डिटेल्स जो हैं वो parents को उनके WhatsApp पे चली जाएंगी और एक जूम मीटिंग की लिंक भी उसके अंदर होगी, है ना। तो हमने Automation जो है वो एकदम प्रॉपरली हमारा सेट कर दिया है। और हम जब भी अब यहाँ पे नया नया नंबर ऐड करना हो आपको, कुछ भी आप कर सकते हैं, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग मीटिंग अब आप क्रिएट करेंगे ना तो इस गूगल स्प्रेडशीट में जितने भी नंबर हैं उन सभी को उनके WhatsApp पे एक एक मैसेज सेंड हो जाएगा, जिस तरह से ये वाला मैसेज आया है। ओके, ना सिर्फ इन सब एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हैं, ऑटोमेट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पर क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में।
इस Automation में अगर आपको कोई दिक्कत आती है, इस वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या आप हमारी टीम से या मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर। और अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ दी गई हुई लिंक पर। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा और ये वीडियो आपने पसंद किया है तो आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.